हेलो दोस्तों मैं सवरों मलिक आप सभी का टोपिक स्टेडि में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के ओनलाइन टेस्ट में हम देखने वाले हैं जीके के टोप 25 कोशन जोकि एक्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं तो आपको इस टेस्ट को पूरा एंड तक लगाना है और 25 में से आप कितने सही कर पाते हैं अपने स्कोर कमेंड बोक्स में जरूर बताना है और अगर आप चाहते हैं इसी तरीकी से आपको डेली ओनलाइन टेस्ट की वीडियो मिलती रहे साथी साथ मैं तो रीजिनिंग की भी वीडियो मिलती रहे तो नीचे रेड कल के बटन को दबा करके बैल आइकन को ओन कर लेना होगा आपके पास टेली नोटिफिकेशन पहुचना स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों अगर आपको टेस्ट हेलपू लगे तो प्लीज एक लाइक जरूर करिएगा अपने दोस्तों को फेस्बूक वोटसप पे भी जरूर सेयर करिएगा ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प होती रहे और इससे पहले जितने भी ओनलेन टेस्ट की वीडियोज अपलोड हो चुकी है उनकी मैंने एक सेपरेट पलेलिस्ट बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक दे दिया है वहाँ से जाके आपको वो सारी वीडियोज देख सकते हैं आपको और एक कोशन में 5-6 सेकिंड दिये जाएंगे उस 5-6 सेकिंड में आपको उस कोशन का अंसर नीचे कमेंट बोक्स में बताना है चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को तो पहला कोशन है हासिया गैस का रसायनिक फोर्मूला क्या है बहुत बार एक्जाम में कोशन पुछ जाता है तो जल्दी से राइट आंसर बताएं कमेंट बोक्स में ओप्शन A, B, C, D में से कौन सा राइट होगा तो बिल्कुर से यह दोस्तों पहले का राइट आंसर आपको ओप्शन B हो जाएगा N2O is the right answer Q2 खाना पकाने के बरतन के नीचे का बाहरी हिस्सा काला क्यों छोड़ा जाता है तो इसका राइट आंसर देखिए जल्दी से बताएए Q2 का राइट आंसर आपको ओप्शन D हो जाएगा काली सतय उसमा की अच्छी अवसोसक होती है तो बिल्कुल सही option D right answer हो जाएगा चलिए next question पे चलते है Question number 3 है आपका आकास करंग नीला किसके कारण दिखाई देता है तो right answer आपका हो जाएगा option C लदुत्तर तरंग देर्द्यों का परकिरण option C is the right answer GUI किसका संक्सिप्त रूप है तो GUI का फुल फॉर्म क्या है graphic user interface यानि कि आपका option A right answer हो जाएगा चलिए next question पे चलते है Question number 5 पेलिया रोग किसे प्रभावित करता है तो पेलिया रोग आपका यकरत यानि कि option B right answer हो जाएगा को प्रभावित करता है Question number 6 आवर्स सार्णी में निमलिकित में से कौन सी दातु सबसे बारी होती है तो 6 का right answer आपका option C हो जाएगा P B is the right answer चलिए next question पे चलते हैं नेक्स्ट आपका question number 7 है बंगड़ा कहा का नरत्य है तो सभी को पता होगा right answer सभी comment box में जरूर बतेगा option D is the right answer पंजाब का question number 8 डांड़िया कहा का परशित नरत्य है तो question number 8 का right answer आपका option A हो जाएगा यान की गुजरात का चलिए next question पे चलते है question number 9 नाट्य सास्तर के रचियता कोन थे तो right answer आपका option A हो जाएगा भरत मुनी question number 10 वर्दमान महावीर अन्यक किस नाम से विख्यात है तो दसवे का right answer आपका option D हो जाएगा जैन जैन नाम से विख्यात है चलिए next question पे चलते है question number 11 है रणजी ट्रोफी का संबंद किस खेल से है तो सभी को पता होगा right answer अपना comment box में जरू लिखेगा option C right answer हो जाएगा किर्केट से question number 12 बारतिय वन की अनुसंधान एवं सिक्सा परिक्सद कहां इस्थित है तो बारवे का right answer आपका option A हो जाएगा देरा दून में next question पे चलते है question number 13 कलेस्ट्रोल किस में नहीं होता है तो ठर्टीन का right answer आपका option A हो जाएगा ground nut oil में question number 14 जिला नियाएधीस किसके नियंतरण के अधीन होता है 14 का right answer आपका option B हो जाएगा उच नियाएगा लेके ठीक है चले next question पे चलते है question number 15 समाजिक नियाएगा क्या अर्थ है ये question SSC GD 2015 में पूछा गया था समाजिक नियाएगा क्या अर्थ है तो इस टाइब की questions भी आते हैं exam में देखें 15 का right answer आपका option C हो जाएगा जाती, नसल, रंग, लिंग, आधारित सभी परकार का भेदभाव दूर होना चाहिए यानिकि किसी भी तरीके का अगर भेदभाव नहीं है तो समाजिक नियाएगा अर्थ है ये ठीक है, तो option C right answer हो जाएगा सवंतंतरता के लिए क्या अनिवारिया है तो 16 का right answer आपका option B हो जाएगा अधिकार ठीक है, चलें next question पे चलते हैं question number 17 बहुत important question है उस देश का नाम बते है जिसने पर्थम उपगर है इस पूतनिक अंतिनिक्स में छोड़ा तो इसका right answer दोस्तों रहेगा option B सोवियत संग ठीक है, question number 18 production, career, input और किसके बीच के परियाकरत्मक संबन्द को दरसाता है तो right answer आपका C हो जाएगा output को ठीक है, चलें next question पे चलते हैं question number 19 आत्म निर्बरता किसका मुख्या उदेश्य था यानि कि कौन सी उजना का उदेश्य था आत्म निर्बरता यह आपको बताना है नीचे comment box में answer तो देखें दोस्तो sorry, 19 का right answer option C हो जाएगा तीसरी उजना का ठीक है, तीसरी उजना का उदेश्य क्या था? आत्म निर्बरता का मुख्या उदेश्य था question number 20 भारत में निमिलिकित में से कौन सी जन जाती सरवदिक संख्या में पाई जाती है ये question भी कहीं बार exam में पूछा जाता है और इसका right answer आपका option D हो जाएगा गोंड चलिए next question पे चलते हैं question number 21 पस्चिमी राजिस्थान की मरदा में किसका अधिक अंस होता है? तो बिल्कुर सही option B राजिस्थान हो जाएगा कैलसियम का question number 22 enzyme की गतिविदी किसके परिवर्थन से नियंतरित हो सकती है? तो enzyme की गतिविदी किसके परिवर्थन से नियंतरित हो सकती है? pH से ठीक है? तो right answer आपका option A हो जाएगा next question पर चलते हैं question number 23 protein किसे पचते हैं? तो 23 का right answer आपका option C हो जाएगा lie paste से question number 24 आम तोर पर किसे लोह पुरूस के नाम से जाना जाता है तो सभी को पता होगा हर एक इस trend का right answer comment box में आना चाहिए लोह पुरूस के नाम से किसे जाना जाता है? सरदार वल्लब भाई पतेल right answer हो जाएगा option A ठीक है दोस्तों? चले next question पे चलते हैं question number 25 माहवीर का पर्थम शिश्य कोन था? 25 का right answer आपका option D हो जाएगा जमाली ठीक है दोस्तों तो आज के test में इतने ही question थे और आपको इन सभी के answer यहाँ पे मिल जाएंगे कर दो तो